नमस्कार, हमारे खास कार्यक्रम छत्तीसगढ़ के vijay factor में आप सबका एक बार फिर स्वागत है। मैं हूं विजय विद्रोही। हम इस समय बस्तर के Kondagaon इलाके में हैं। दरअसल बस्तर की जिन बारह और राजनांदगांव की जिन छह सीटों पर पहले चरण में वोट डाले जाने हैं, वहां पर किसान और आदिवासी हार जीत के बहुत बड़े vijay factor हैं। आज हम इसी की पड़ताल करेंगे।
खेत में धान की कटाई चल रही है। कुछ आदिवासी महिलाएं अपने अपने हंसिये तेज करने के बाद काम में जुट गई हैं। इनमें बारहवीं पास आदिवासी युवती भी हैं। ये आदिवासियों के दर्द को बयां कर रही हैं।
तो धान की कटाई हो रही है, कितना पैसा मिलता है इसमें?
हाँ। सौ रुपये।
सौ रुपया। तो गुजारा हो जाता है इससे?
हाँ।
आप पढ़ाई नहीं किए?
किए हैं।
कहाँ तक कहाँ तक पढ़ाई की?
हम्म? बारहवीं पास।
बारहवीं तक।
हम्म।
तो उसके बाद कहीं नौकरी के लिए नहीं किया? तो बीएड किया, टीचर बन जाओ, कुछ
नहीं। नहीं।
ऐसा मौका नहीं मिला?
नहीं, घर का काम भी करना पड़ता है।
अच्छा।
वैसे यहाँ इन महिलाओं को नहीं पता कि राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं। अलबत्ता पीएम मोदी हैं, ये कुछ को पक्के से पता है।
और देश का प्रधानमंत्री कौन है?
नहीं जाने।
हंसना क्या है इसमें?
नहीं।
वो है ना मोदी जी, नरेंद्र मोदी, वो है ना देश के प्रधानमंत्री, है कि नहीं है?
हम्म। हम्म। हाँ।
और रमन सिंह है मुख्यमंत्री।
हाँ का।
वो चावल बाबा वाला बाबा, एक रुपया में चावल दिया सबको और आप लोगों को पता नहीं।
नहीं, हम तो जानो नहीं, हम के देव तो नहीं।
चावल वाला बाबा, चावल वाला बाबा।
आओ का चौर दे तो बेचारा।
यहां से हम निकले तो किसान कंधे पर दोनों तरफ धान उठाए मिल गए। कहने लगे कि चुनाव के मौके पर रमन सिंह सरकार धान पर तीन सौ रुपए बोनस दे रही है, जो उसने दो सालों से रोका पड़ा था।
इसका धान का जो सरकार भाव दे रही है वो ठीक है या बढ़ाना चाहिए?
बढ़ाना चाहिए ना।
अभी बोनस भी चुनाव के कारण दे रही है तीन सौ रुपया।
हाँ।
फिर आपको गैस चूल्हा मिला है?
नहीं,
फॉर्म भरा था?
फॉर्म भरा था, नहीं मिली।
छत्तीसगढ़ में आदिवासियों की आबादी कुल मिलाकर करीब बत्तीस फीसद है। उनतीस सीटें अनुसूचित जनजाति यानी आदिवासियों के लिए आरक्षित रखी गई हैं। इसके अलावा करीब चौदह ऐसी विधानसभा सीटें हैं जहां पर आदिवासियों का बहुमत है, एक तरह से पचास प्रतिशत के आसपास उनकी संख्या है। ऐसे में कुल नब्बे विधानसभा सीटों में से तिरालीस सीटें ऐसी बनती हैं जो आदिवासियों के हाथ में हैं। स्वाभाविक है कि कांग्रेस और बीजेपी दोनों की नजरें आदिवासी वोटों पर हैं।
पिछले विधानसभा चुनाव में उनतीस आरक्षित सीटों में से बीजेपी ने ग्यारह और कांग्रेस ने सोलह सीटें जीती थीं। बाकी की चौदह सीटों में से आठ पर कांग्रेस और छह पर बीजेपी सफल रही थी। इस बार बीजेपी आदिवासी इलाकों में पीएम आवास योजना और उज्ज्वला योजना के भरोसे है, जिसके तहत बसंती देवी को भी गैस कनेक्शन मिला है।
तो कब मिला ये चूल्हा?
एक महीना पहले।
एक महीना पहले। तो अभी सिलेंडर वही चल रहा है।
हाँ,
कितना पैसा देना पड़ा?
दो सौ वो ये पंचायत समय मिला है।
अच्छा, पंचायत से मिला है। तो आप खुश हैं इससे?
<laughs> तो क्या करोगे, दिए हैं तो जलाना पड़ेगा।
तो गैस चूल्हा?
गैस चूल्हा तो अभी बहुत बाद में मिला है, बाद में बाद में सभी लोग को मिला ना, उतना समय भरे कि बोले अब मिलेगा करके, तो भरे तो फिर बाद में दिए।
तो धान का जितना पैसा सरकार देती है खुश हैं कि बढ़ाना चाहिए?
बढ़ाना चाहिए इतना। अभी कभी फसल वो, वो बारिश होती है तो अच्छा से होता है, नहीं होता है तो नहीं होता है, तो रेट भी होना चाहिए इतना। किसान भाई मेहनत करे रहते हैं।
नक्सल प्रभावित इन इलाकों में बेरोजगारी बड़ा मुद्दा है। युवक कहते हैं कि चार सालों से सरकारी नौकरियां निकली ही नहीं हैं।
जी।
आपने क्या कर रखा अभी?
अभी सर डी एड हो गया सर।
अच्छा, डिप्लोमा इन एजुकेशन।
हाँ जी।
तो टीचर बनना चाहते हो?
जी सर।
तो उसकी भर्ती निकलती है?
अभी तो नहीं निकला है सर।
कब से नहीं निकला?
अभी शायद दो हज़ार बारह से बाद से नहीं निकला होगा सर।
बस्तर के इलाके में जगह जगह लगी शहीदों की ये मूर्तियां बताती हैं कि नक्सलवाद के खिलाफ लड़ाई अभी तक जारी है। वैसे एक लड़ाई नक्सलवाद के खिलाफ जड़ी बूटियों के जरिए भी लड़ी जा रही है, जिसे लड़ रहे हैं डॉक्टर राजा राम त्रिपाठी।
डॉक्टर राजाराम त्रिपाठी काली मिर्च की पचास फुट ऊंची बेल दिखाते हैं जो पेड़ से लिपटी है। डॉक्टर त्रिपाठी ने Kondagaon में उन्नीस सौ छियानवे में पच्चीस एकड़ जमीन पर जैविक कृषि और हर्बल जड़ी बूटियां उगाने का सिलसिला शुरू किया था। आज बावन किसानों के साथ सात सौ एकड़ में दुर्लभ जड़ी बूटियां उगा रहे हैं। करीब पच्चीस हजार किसानों को अपने साथ जोड़ा है, पांच सौ को सीधे रोजगार दिया है। वो बताते हैं कि कैसे किसान नवयुवकों को काम देकर नक्सलवाद का मुकाबला स्थायी रूप से किया जा सकता है।
से करीब पाँच सौ बीस किसान सीधे जुड़ चुके हैं और सबसे अच्छी बात यह है कि इसकी पत्तियों से स्टीविया की शक्कर बनाने का कारखाना भी यहीं Kondagaon में ही लग रहा है।
कितने लोगों को और
इससे इसके जरिए सीधे सीधे करीब हम दस हजार परिवारों को रोजगार दे पाएंगे।
करीब पच्चीस हजार किसानों को आपने जोड़ा।
जी, लगभग पच्चीस हजार किसान जैविक पद्धति से और इसकी खेती से सीधे जुड़ चुके हैं। तो मेरा मानना यह है कि
यानी इनमें से एक बड़ा वर्ग था जो नक्सल से प्रभावित हो सकता था, लेकिन अब वो खेती के काम में लगा हुआ है। जब ये काम आप कर सकते हैं तो राज्य सरकारें ऐसा क्यों नहीं सोच सकती?
आ, मेरा मानना है कि राज्य सरकारें भी, आ, जैसे कि केंद्र शासन ने मुझे सी एस I R ने कहा ही है कि इसे आप बस्तर में करें, हम कर रहे हैं, और राज्य सरकारों को भी इस दिशा में और सकारात्मक रूप से सोचना चाहिए।
दिलचस्प बात है कि बस्तर जैसे नक्सल प्रभावित इलाके में सत्ताईस ऐसी जड़ी बूटियां पैदा की जा रही हैं जिन्हें भारत सरकार ने लुप्तप्राय घोषित किया है। इनमें कनिहारी और ज्योतिषमती भी हैं जो कैंसर जैसी लाइलाज बीमारियों से बचाने की क्षमता रखती है।
जड़ी बूटियां सिर्फ उगाई ही नहीं जाती, बल्कि उनके अलग अलग उत्पाद भी तैयार किए जाते हैं।
पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर कलाम ने इसके लिए प्रेरित किया था, जो जड़ी बूटियों को सफेद सोना कहते थे।
देखिए, हम तो मूलतः किसान थे और जब कलाम साहब आए थे यहाँ, उनसे जब मुलाकात हुई तो उन्होंने पहली बार कहा कि बोरों में भर के कब तक आप जड़ी बूटियाँ बेचेंगे, आप इससे कुछ उत्पाद बनाइए।
कलाम यानी जो राष्ट्रपति।
जी, हमारे आ, हमारे राष्ट्रपति महामहिम कलाम साहब जब आए थे उन्होंने प्रेरणा दी, तब से हम लोग प्रोडक्ट बनाने में लगे। और आपको बताते हुए हमें बड़ी खुशी है कि बस्तर के इस Kondagaon में बनाई हुई जो हर्बल चाय है, इस समय यूरोप के करीब बारह देशों में बिक रही है।
दरअसल यहाँ युवक पुलिस या अर्धसैनिक बलों में भर्ती नहीं हो पाते और चयन में रिजेक्ट हो जाते हैं, तो नक्सलवादी उन्हें बाकायदा तनख्वाह देकर अपने यहाँ रख लेते हैं। राजनीतिक दलों के लिए आदिवासी शायद वोट बैंक ही हैं, लिहाजा जड़ी बूटियों जैसी लाभदायक खेती से जोड़ने का काम निजी क्षेत्र को ही करना पड़ रहा है।
क्या विडंबना है, एक तरफ बस्तर के ये हर्बल प्रोडक्ट पूरी दुनिया में अपनी पहचान बना रहे हैं, तो दूसरी तरफ यही बस्तर नक्सलवाद के लिए बदनाम है। शायद तरक्की का रास्ता यहीं से होकर गुजरता है। कैमरामैन वेद पांडे के साथ विजय विद्रोही, Kondagaon, बस्तर, ABP News.
ये है ABP News, आपको रखे आगे।